जै भुलेनात जै शिरीराम भोजन का स्वाद बढ़ाने में लोंग की एहम भूमिका होती है साथ ही सेहत को लेकर भी इसके कई फाइदे हैं तिकिन क्या आप जानते हैं जोती शाष्टर में इसके कुछ ऐसे उपाई बताएंगे हैं जिन्हें करने से व्यक्ति की किसमत रातो रात चमक सकते हैं आयए जानते हैं कि लोंग के ऐसे चमतकारी उपाई जिससे आपकी किसमत चमक जाएगी लेकिन वीडियो शूरू करने से पहले मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो शिवदिव वाइस चैनल को सिस्क्राइब करना मत भूलना वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करिए शेयर करिए अगर आपके घर में लगातार कलेश हो रहे हैं तो एक कांच की बोतल में नमक रखे और उसमें 4-5 लॉंग डाल दे ऐसा करने से घर की नकारत्मक दूर होने लगती है और आपके घर में सुक शान्ती कवास होने लगता है याद रखें कि नमक कियो कांच की बोतल में ही रखे स्टील्जारोहे की बोतल में नहीं उमारी घरों में पूजा पाठ के दुरान देवी देवताओं को भोग लगाने के लिए भी लोंग का इस्तिमाल होता है सरसों के तेल का दीपक जलाकर इसमें दो लोंग डालकर हनुमान जी की आरती करें इसे आपको हर काम में सफलता प्रापत होगी और कारे में आ रही बादा दूर होगी घर में किसी सदसे जब बच्चे को बुरी नजर लग गई है तो इससे छुटकारा पाने के लिए भी आप लोंग का उपाई कर सकते हैं इससे पान सबूत लोंग लेकर उसे नजर लगे बच्चे के सिर्ख से पैर तक साथ बार सीधा और साथ बार उल्टा वार कर जला दे ऐसा करने से बच्चे की बुरी नजर खतम हो जाती है यदि आपकी कुंडली में राहू केतु का दोस सता रहा है तो उसे हर शनिवार को लोंग का दान करना चाहिए इसके अलावा आप शिवलिंग पर भी लोंग अरपित कर सकते हैं ऐसा करने से राहू केतु के बुरे परवामों से मुक्ति मिलती है अगर आपको किसी कारे में सफलता नहीं मिल रही आप ठक चुके हैं तो धन की देवी मा लक्ष्मी को लाल गुलाब के साथ दो लोंग अरपित करें ऐसा करने से आर्थिक तंगी से शिटकारा मिलता है साथ ही धन धनने की कमी नहीं होती वही अगर आपकिसी जरूरी काम से बाहर जा रहे हो तो घर से निकलते समय मुँ में दो लोंग रखकर निकले और वहां जाकर लोंग के कुस अविशेस मुँ में फैक दे ऐसा करने से उस सिकार में सफलता मिल सकती है अगर कठोर मेहनत करने के बाद भी वेपार ना बड़े धन आकर बार बार खर्च हो जाता है तो आप ये उपाई कर ले प्रति दिन एक लोंग और एक सुपारी अलग से ही साथ में रखे काम पर जाने से पहले लोंग चूसे तथा सुपारी को वापस लाकर गनेश जी के आगे रख दे तथा जाते हुए कहें जै गनेश काटो कलेश या फिर मंगलवार के दिन हनुमान जी की मूर्ती के सामने चमेली के तेल का दीपक जनाए इस दीपक में दो लोंग डाल दे और इसके बाद हनुमा चालीसा का पार्ट और आर्थी करें ऐसे लगातार 21 मंगलवार तक करने से आपको बहुत अच्छा फल मिलेगा जोती शास्त्र के अनुसार प्रती दिन या प्रते एक शुकरवार को मा लक्ष्मी की पूजा करते समय दो लोंग गुलाब के फूल के साथ मा को अर्पित करें इसके इलावा पांस लोंग की कलिया को लाल रंग के कपड़े में लिपेट कर तिजोरी जा अलमारी में डखने इस उपाई करने से आपको धल लाब होगा अगर घर में कोई ना कोई समस्या लगी रहती है या परिवारिक सदस्ये आपस में लड़ते जगडते रहते हैं तो लोंग का यह उपाई आपके लिए काफी कारेगर साबित होगा इसके लिए आप शनीवार के दिन शाम को 5 लोंग, 3 कपूर और 3 ही बड़ी वाली इलाची को लेकर जला दे जली हुई इन चीजों को घर के सभी कमरों में ले जाएं और घुमाएं इसे पूरा जल जाने के बाद इसकी राख को मुखे द्वार पे फैला दे ऐसा करने से घर में मुझूद नकात्मक शक्ति का नास होता है और धीरे धीरे सभी सदिस्यों में प्रेम भाब बढ़ने लगता है अगर आपका धन काफी दिनों से अठका हुआ है या फिर कोई लोटा नहीं रहा है तो पुर्णिमा या अमवस्या की राद 11 या फिर 21 लोग कपूर के साथ जलाएं इसके बाद कनक धरा स्रोत का पाट करें और माता लक्ष्मी ध्यान करते हुए अपनी समस्या से अवगत कराएं ऐसा करने से अठका धन वापस आने के लियोग्य बनते हैं बुरे सपनों से बचने के लिए तकिये या गद्दे के नीचे आठ लोंग रखे अगर आपको किसी काम में सफलता नहीं मिल रही तो एक डिम्बू के उपर चार लोंग गाण दे और ओम श्री हनुमते नमा मंत्र का 21 बार जाप कर उस निम्बू को अपने साथ लेकर जाएं हनुमान जी ने चाहा तो आपका काम बन जाएगा अगर शत्रू आपको परिशान कर रहे हैं तो साथ बार बजरंग बान का पाठ करें तथा हनुमान जी को लड़ू का भोग लगाएं और पांच लोंग पूजा स्थान में देशी कपूर के साथ जलाएं फिर भस्म से तिलक करके बाहर जाएं